हालो एंड वेलकम टो मैं चैनल मदिनिया रेसिपी जैसे कि आप देख रहे हैं टमाटर रखे हैं तो नैचुरली टमाटर की ही रेसिपी होगी कोई तो मैं आपको बता दूं कि टमाटर की मैं रेसिपी बना रही हूं टमाटो सूप बना रही हूं कि जैसे कि आजकल सर दिया ह तो चलिए बनाते हैं टमाटर का सूप तो सबसे पहले हमें लेने हैं आपके मेंबर जैसे हैं फैमिली मेंबर उसी की अप्रडिंग ले लिए जी आपने जितनी सूप बनाने हैं और उनको बड़े-बड़े पीसिस पे इस तरह से पानली चोप कर देना है इस तरीके से दोबर बॉरे पीस कर देंगे तरह से पीसिस कर देंगे तरह से सिस्की नोट्स निकाल दीजिए और माटर कर चुके हैं अच्छा है तो इसके फोर पीसिस कर लिए निकालते जाए अच्छे तरीकी से पहले टमाटर करो पानी से धो लीजिए और निल्कुल फ्रेस टमाटर लीजिए चलिए मेरे टमाटर हो चुके तो चलिए पैन को कर लेते हैं गरम और गरम करने के बाद डालते हैं इसके अंदर एक चम चॉइल और बटर दोनों चीज़े डालने से ये फाइदा होगा कि ये इसके अंदर बटर जमीगा नहीं और इसे थोड़ा सा खलका सा गरम करना है अब अब इसमें डालेंगे हम ये थोड़ी सी कालिमेर्ज ब्लैक पेपर जीरा थोड़ा सा जीरा और एक दालचीनी का टुकड़ा अब दर असे इसको भी चलाएंगे अब हम डालेंगे इसके अंदर एक बड़ा प्यास रफ्ली टॉप किया हुआ और प्यास के बाद डालेंगे इसमें पांसा तलसुन की कलिया अब हम इनको गरम करते हैं लेकिन हमें इससे बूरना नहीं है अब हम इससे अंदर डालेंगे एक गाजर करते हैं इसके डाइस डाल देंगे गाजर में इसके डाली है कि यह बॉड़ी भी देगी सूप को और तिकनेस भी आएगी सूप पे और हैल्दी भी रहेगा फोड़ो सो सौते करने के बाद पॉरण हम इसमें डाल देंगे टमाटर पाणाद को बूमें की जरूगत नहीं है अब इसके अंदर जादेंगे पानी इसमें जाएगा नमक अपन के शुआदर आपको मालूब होगा कि मैं सेधा नमक ही यूज़ करती हूँ हम जब जीन जाते हैं तो वहां भी सबसे पहले हो यही करते हैं कि हम जो है सेधा नमक खाएं उम्हारी बोली से टॉक्सिंज निकालते हैं अब इसमें डालते हैं पानी पानी आप इसमें कोड़ जादर डालिए अब हम इसको अच्छे तरीके से उट्णे देते हैं हम इसको हेल्दी बना रहे हैं इसके लिए मैं इसमें लाल मिरज नहीं डाल रही हूँ वैसे इसमें कश्मीरी लाल मिरज डालते हैं इसका कलर भी थोड़ा डार्क हो जाता है लेकिन मैं मेरज को हेल्दी बनाने की कोशिश करती हूँ तो में सिरफ एक मिरज को बीच से सलीटन करके डाल देती हूँ मेरज डालकर अब इसके हम थोड़ी देर के लिए फंदर अभीस मिनट के लिए लिट लगा देते हैं बिणे जाहिए जब तक टूप होता है हमारा तयार तक हम लेते हैं दिए जो में चीज है इसके साफ कॉम्बिनेशन है है क्रुटॉन का तो बनाते हैं प्रूटॉन इसके लिए वनिली है ये मल्टि ग्रेड ब्रेड आप ब्राउन δεν कोई भी कुछ भी ले सकते हैं आप इसकी स सारी साइड निकारें करें और इसकी क्रूबर रुष तियार करने हैं कर दो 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 तो हम थोड़ा सा हलका सा फ्राइ कर लेते हैं वैसे तो इसको अबन में भी बेग कर सकते हैं बाटी कोई बात नहीं अगर अबन नहीं हो तो हम इसको टॉस करकर के फ्राइ कर लेंगे चलिए इसमें हम डाबते हैं थोड़ा सा बटर बटर को पुलाकर थोड़ा से बटर डालकर हम इसमें डालेंगे यह की दौन इसे हम प्राइ कर लेंगे थोड़ा सा तो देखिए यह में थोड़ा सा बटर डालके में रुटल्स बहुत अच्छी तरीके से ट्यार कर दियें तॉस करके आप इसने भी इसी तरीके से टॉस करके बहुत अच्छे प्राइब हो जाएंगे यह चलियो तो हो गया है और त्यार होने वाला है अब तक देखते हैं जरा बाहर का नजारा भी जाकर देखिए आप लोग कहते थे ना कि आप अपने घर के आगे का नजारा नहीं दिखाते हैं शीमला जैसी जगह में रहती हूँ तो देखिए यह मेरी गैलरी है और गैलरी की सामने का वीव दिखाऊं में आपको कि अपको कर दो कर दो कर दो जो बो नो बोग जो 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 झाल झाल देखे यह इस तरीके से इसको हमने कर्ची से गुमा गुमा कर अच्छे तरीके से इसका पंप निकाल दिया है अब यह कुछ नहीं बचा है तो यह देखें कितने इच्छे से इसका कितना स्मूथ एच्छा गाडा गाडा निकलाए जो हम इसमें नीक्स करेंगे को देखिए कितना अच्छा किलर आली की बीश़ुरत नहीं है बायर में रहते हैं किस तरीके से हम Bluetooth यह पतानल कि तो सारा मैंने मिक्स करके अब इसमें पका लिया है और यह डाल रही होँए इस पे घोल कर इससे यह है कि आपका सूप जाएगा तिक हो जाएगा उसी बख में अब हम इसमें तोड़ी सी इसकी स्वीटनेस के लिए थोड़ा सा एक स्कूप चीनी का डाल देंगे एंड थोड़ा सा ब्लैक पेपर काली मिरच अधा चमच के करीब क्योंकि पहले भी हमने इसमें काली मिरच डाली थी और बस थोड़ा सा ही बॉयल आएगा और यह तयार हो जाएगा इसके अंदर देखिए गाजा तो डाली थी उसकी भी थिकनेस है और मुझे इसमें का उसी तरीके से लगता है बनाना अंजी दोस्तों तो मैंने से सर्विं बॉल भी निकाल दिया है देखिए इसकी कंसर्चेंजी कितनी अच्छी आई है फोड़ से क्रूटोंस डाल देते हैं इसकी टेस्ट को बढ़ा देंगे तो देखिए गाइस मैंने इसकी डेकरेशन भ अगर आपने कैलरीज बढ़ानी है तो आप क्रीम डाल सकते हैं नहीं डालनी है तो मत डालिएगा लेकिन इसकी मतलब की बहुत ही अच्छी फ्रेग्रस कुष्भू लाजवा बारी है और खाने को लिए मन नलचा रहा है देखिए आप लोग फटा फट से मेरे चैनल को सब् बहुत बहुत शुक्रिया मिलते हैं अगली वीडियो के साथ थेंक्यू याज़ लोग देखिए बहुत शुक्ष्वाप लोग देखिए बहुत वारी हैं अगली लोग पालिएगा लोग टेंक्यूओ बहुत बहुत शुक्रिया का रहा है जब हैं अगली वीडियों देखिए देखिए कर दो कर दो